Dear student, we have to discuss early childhood education for sustainable development in Sweden. हम स्वीडन की बात कर रहे हैं और स्वीडन के अंदर जो है ना, आपने देखा कि स्वीडन ने वन टू फाइव इयर्स को प्री स्कूल डिक्लेयर किया, लेकिन उसके साथ जो करिकुलम डिफाइन किया वो थ्री टू फाइव इयर्स के लिए डिफाइन किया। इसी के साथ जब उन्होंने टीचर्स की बात की तो यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स एलिजिबल हुए फॉर टीचिंग और उसके साथ जो नर्सेज थी they were also eligible. Next जो क्वेश्चन था उसके लिए वो था क्वालिटी एजुकेशन। क्वालिटी एजुकेशन के लिए जो है स्वीडन गवर्नमेंट ने एक ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाया और उनको ट्रेनिंग दी गई। ट्रेनिंग देने के बाद अब क्वालिटी को बेहतर और क्वालिटी को कंट्रोल किया जाने लगा, क्योंकि जब हम स्कूल की बात करते हैं, जब हम डिक्लेयर कर देते हैं कि early childhood education it is the part of the education है और ये स्कूल है, तो उसके अंदर जो है हमारे पास जो इम्पोर्टेंट फैक्टर आता है वो हमारे पास है कि जो लर्नर है उसका करिकुलम क्या है, उसने क्या सीखना है, उसके ऑब्जेक्टिव क्या है, लर्निंग आउटकम्स क्या होंगे। उसके साथ जो बात होगी, जो टीचर है उसकी क्वालिफिकेशन क्या है। ये थोड़ा सा स्टैट है, कोई डाटा है जिसके अंदर जो है ना जो स्टूडेंट के हवाले से है वो हम डिस्कस कर लेते हैं, वो आपके साथ शेयर करते हैं कि हमारे पास early childhood education के अंदर ट्वेल्व परसेंट जो स्टाफ था वो प्री स्कूल टीचर जो थे वो सिक्सटीन इयर्स डिग्री होल्डर थे और टू थाउजेंड एटीन के अंदर जो है average group of the children जो था वो फिफ्टीन पॉइंट फोर था। और जो नेशनल एजेंसी है फॉर एजुकेशन बेंचमार्क की, उसने जो एज दी थी one to three is six to twelve children, यानी जब एक से तीन की बात करते हैं तो वहाँ से वो कहते हैं जो ग्रुप बात करते हैं, जो बेंच मार्क करते हैं, वो कहते हैं छः से बारह बच्चों का जो है ना वो ग्रुप साइज़ होना चाहिए और ये साइज़ जो है वो बारह से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी यूँ समझ लें कि जो क्लास की तादाद है, ये मैं दूसरे लफ्ज़ों में, आम लफ्ज़ों में अगर आपको समझाना चाहूँ तो क्लास की जो तादाद है वो दस बारह स्टूडेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब देखिए, जब आप क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स को लेते हैं।
क्वालिटी को कंट्रोल करते हैं, तो वहाँ पे क्वालिटी के कंट्रोल के अंदर जो है हमारे पास इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो है वो क्लास साइज़ का भी आता है। मुख्तलिफ लेवल पे मुख्तलिफ क्लास साइज़ डिफाइन है और वो ऑलरेडी बने हुए हैं। यूनिवर्सिटी के अंदर एक क्लास के अंदर कितने स्टूडेंट होने चाहिए वो भी डिफाइन है, स्कूलों के अंदर कितने होने चाहिए, कॉलेजों के अंदर कितने होने चाहिए। तो इसी तरीके से जो तीन साल से जो पाँच साल के बच्चे हैं उनकी क्लास का साइज़ कितना होना चाहिए इसको भी डिक्लेयर किया गया। और एक नया ट्रेंड जो है स्वीडन के अंदर जो है आ गया, और वो नया ट्रेंड क्या आ गया कि आपने बच्चों को इकट्ठा कर देना है और छः से सात का स्टाफ रख देना है, यानी कंबाइन कौन सी एज से तीन से पाँच साल तक जो बच्चे हैं, यानी उनकी education three years, four years, five years की बनाने के बजाय, या उसको ग्रे अगर हम किंडरगार्टन की बात करते हैं तो के जी वन, के जी टू बनाने के बजाय उन्होंने एक नया कंसेप्ट दिया और उन्होंने कहा जी तमाम बच्चों को इकट्ठा कर दिया जाए, स्टाफ को इकट्ठा कर दिया जाए, और इसके ऊपर जो है ना उनकी एक डिबेट शुरू हो गई कि क्या ये पॉसिबल है, क्या हमें साइज़ को जो हम साइज़ डिक्लेयर कर चुके हैं वो चाहे दस का है या बारह का है या सोलह का साइज़ है, जो भी साइज़ जिस मुल्क ने भी डिफ़ाइन किया, क्या हम उस साइज़ को लेके चलेंगे? उस साइज़ की बाकायदा क्लास डेवलप होगी और उस क्लास का टीचर डिफाइन होगा और उस टीचर का बाकायदा सिलेबस होगा। क्या ये मॉडल चलेगा या हम तमाम बच्चों को इकट्ठा कर देंगे और कुछ स्टाफ हम उसके ऊपर अपॉइंट कर देंगे और उनकी जो मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ हैं वो उनके छोटे छोटे ग्रुप बना के उनके अंदर जो है ना स्मॉल ग्रुप बना के उनको एक्टिविटीज़ देंगे और उन एक्टिविटीज़ के अंदर उनको इन्वॉल्व कर दिया जाएगा और एक्टिविटीज़ के ज़रिए ही उनकी लर्निंग प्रोसेस होगा। अब इसके ऊपर एक डिबेट आती है और इसमें से कौन सा मॉडल जो है वो कॉमन है और कौन सा मॉडल जो है वो पहले मुख्तलिफ ममालिक जो हैं वो नॉर्वे है या कोई अदर मुल्क जो है वो कौन सा मॉडल यूज़ कर रहे हैं और स्वीडन ने कौन सा मॉडल यूज़ करना है। यहाँ पे इसके ऊपर एक डिबेट शुरू होती है। अब देखें मॉडल हमारे पास दो आते हैं।
एक मॉडल है जिसको आप कह दें कि जैसे अमेरिका का मॉडल है। अमेरिका ने क्योंकि एक्रीडिटेशन करनी होती है तो जहाँ कहीं एक्रीडिटेशन इन्वॉल्व होगी वहाँ पर जो मॉडल बनेगा वो define class, define number of the students, define curriculum, defined activities, learning outcome define होंगे। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डिफाइन होगा, फैसिलिटीज़ डिफाइन होंगी, और उसके बाद फैसिलिटीज़ के बाद हमारे पास जो टीचर्स है, टीचर्स की क्वालिफिकेशन डिफाइन होगी। टीचर्स ने उस करिकुलम से जो लर्निंग आउटकम लेने हैं वो हमारे पास डिफाइन होंगे। एक ये मॉडल है। दूसरा मॉडल ये है कि आप एक छोटे छोटे ग्रुप बना देते हैं, ग्रुप बेस्ड लर्निंग एक्टिविटीज़ कराते हैं और उस ग्रुप बेस्ड लर्निंग एक्टिविटीज़ के अंदर जो है ना बच्चों को इन्वॉल्व करते हैं और वो बच्चे जो हैं वो उसमें इन्वॉल्व होते हैं और ग्रुप लर्निंग प्रोसेस होता है। तो यहाँ पे जो एक क्वेश्चन रेज हुआ तो स्वीडन जो है वो किस मॉडल को फॉलो करेगा, तो वो जिस मॉडल को फॉलो करेगा उसकी बात हम बाद में करेंगे।